प्रिंटिंग इतिहास सन 1714 में प्रिंटिंग के निर्मान से शुरू होता है वास्तव में प्रिंटिंग की जड़े प्राचीन का नौज में नहित थी नवाब ने इसे प्रिंटिंग में स्थानां तरिक कर दिया फरुखाबाद में आर्थिक गतिविधी को गती देने का मकसद था ताकि अधिक से अधिक लोगों को रोजगार प्रदान किया जा सके इसके लिए नवाब ने हर्याना से प्रिंटिंग में उस्ताद संप्रदाई साध लोगों को यहां बुला बसाया जिस मोहले में बसाया उसका नाम पड़ा सध्वारा फरुखाबाद में साध समाज का अपना एक अनोखा वा अपना एक अलग स्थान था छपाई वस्त्र उध्योग में दुनिया में इन्होंने अपना डन का बजाया सिल्क सारी, स्कार्फ, लिहाफ आधी अनेकों वस्त्र प्रिंटिंग के कार्य से जिले को सबसे अधिक रेवेन्यू देने वाला सम्प्रदाई बनाया थोड़ा समझने की कोशिश करते है कौन है, कैसा है, ये सम्प्रदाई, क्या है इनका इतिहास The People of India, नामक पुस्तक में इस सम्प्रदाई के बारे में जो कुछ भी लिखा है आज के संदर्व में अक्षरश, सही है और रंग जेब के समय का एक चित्र भी इनकी आज की वेश भुजा को चरितार्थ करता है साद, सम्प्रदाई सीमित संख्या में एक जन जाती नहीं, पर एक बहतर सम्प्रदाई है इसमें उची जाती के हिंदू ब्राहमन, बनिया, चीपर्ज या रंगरेज, सुनार आदी कोई भी शामिल हो सकता था अधिकांश्तह इनकी आबादी फतेहगर, बनारस्व उत्तर भारत में बहुत सीमित संख्या में बस्ती है साद का मतलब है, सत्य, ये सम्प्रदाई किसी भी प्रकार की मूर्ती पूजा, गंगा या जमुना पूजा में विश्वास नहीं करता ये सिर्फ सत्य की पूजा करते है साद मीट वर शराप से दूर रहते है, ये बिलकुल सादा भोजन पसंद करते है, यह एक अद्भुद संप्रदाई है इनके यहां विवाह की अनौखी प्रता है, लड़कियों की शादी पक्की उम्र में की जाती है, लड़कियों को वर चुनने का आधिकार होता है इसके लिए इनके यहां चौकी आयोजित की जाती है, जहां लड़कियों वर चुन लेती है और वर के साथ चली जाती है लड़की अपने पती के साथ जिंदगी भर प्रतिबद्ध रहती है, साद प्रतिभाशाली उत्तम, संपन्न व्यापारी होते है इनका कोई मंदिर नहीं होता और न कोई पुजारी होता है, इनके घर के बुजुर्ग ही इनके मार्ग दर्शक होते है ब्लॉक द्वारा कपड़े की छपाई के इतिहास के सबूत सन 1601 से शुरू होकर इस्ट इंडीज, हालिंड, पुर्तगाल से होकर भारत में कब आया निश्चित नहीं कहा जा सकता हैंड प्रिंटिंग भारत का एक प्राचीन शिल्प है भारत को अपने हस्ट शिल्प और हाथ से तैयार की गई वस्तूओं के लिए एक अंतराश्ट्रिय ख्याती प्राप्त है उत्तर प्रदेश में फरुखाबाद पारंपरिक दिजाईनों का एक सत्य प्रिय खजाना है जिसमें शास्त्रिय बूटी से लेकर प्रसिद ट्री ओफ लाइफ तक का खजाना शामिल है आज फरुखाबाद की हाथ की छपाई पूरी दुनिया में प्रसिद है और यह मूलकारीगरों की शिल्प कोशल की गवाही देती है यह कहना अतिश्योक्ती नहीं होगा की फरुखाबाद हस निर्मित ब्लॉक प्रिंटिंग कला का पर्याय बन चुका था था इसलिए कि अब योई उध्योग किनी कारणों से यहां से विस्थापित हो दिल्ली हर्याना जा चुका है कभी सिल्क सारी, सकार्फ, लिहाफ से विश्व में फरुखाबाद का डंका बजा करता था इस उध्योग के जाने की बजह से लकडी के ब्लॉक बनाने मतलब डट्टा उध्योग भी बंदी के कगार पर पहुंच गया है विश्व के अनेको शहरों में इन घरानों के शोरूम बखुबी आज भी चल रहे है निश्चे ही इस उध्योग के विस्थापन से फरुखाबाद की चमकफी की हुई है काहिरा, मिस्र में एक कब्र से कपड़े का जो टुकड़ा मिला था वो लगबग 600-800 वर्ष पुराना माना गया इस प्रिंट को देखने से फरुखाबादी लिहाफ प्रिंट की आकृती सामने आ गई जुकच गुजरात के आजरक प्रिंट से मिलती है यह एक जोमेट्रीकल डिजाइन पर आधारित हस्ट ब्लॉक प्रिंट है कुछ इतिहासकारों का मानना की अजरक भारत के उप महादवीब के लिए स्वदेशी मुदरन के सबसे पुराने निरंतर रूपों में से एक है फरुखाबाद के 300 वर्षों से अधिक स्प्रिंटिंग उध्योग ने एक बात सिधकर दी भारत की आबादी को देखते हुए कहा जा सकता है कि भारत का भविश्य छोटे मजले हस लगो उध्योगों पर ही निर्भर है अपने अगले अंक में हम किसी अन्य समंधित विशे पर बात करेंगे